मैं आज आपको एक 140 गज और 100 गज का बिल्डिंग का ऐलेविशन दिखा रहा हूं यहाँ से हम एंटर करेंगे 140 गज का और सौगज का फ्लैट है यह पूरी इसकी परकिंग आ जाती है और यहां से हम एंटर करेंगे अभी उपर के लिए अब मैं आपको फ्लैट दिखाने स्टार्ट कर रहा हूँ यह भी मैं ड्राइंग रूम के अदर एंटर कर रहा हूँ अगर मैं ड्राइंग रूम से आगे की तरफ चलता हूँ तो यह मॉडलर केचिन इस पेचिस फ्लैट है और काफी बड़ा फ्लैट है टू साइड ओपन प्रॉपर्टी है आप केचिन देख रहा है इसके इसी के साथ अगर मैं बात करूं तो फस्स बैड्रूम आ जाता है और बैड्रूम के साथ में एक अल्मीरा बना के दी हुए हुए है había है अगर मैं यहाँका बात कर रहूं तो यहाँ पर एक अलाग देदिया लग दियुल हुए है कि अगर में बालकनी की बात कर रहा हमें चोटी बालकनी इस साइड में आ जाती है अब मैं अगर आगे चल रहा हूं तो दोनों फ्रेंट पर डौर है इसका कोमन बात्रूम बंद है उसको मैं बात में दिखा दूगा आपको ये इसका सेकिंड बैट्रूम सामने एलिवेशन के साथ ही एक बालकनी है बालकनी में काफी स्पेस है आप अराम से बैठ सकते हैं ये इसका फॉल्क सेलिंग का डिजाइन है अब मैं यहां से आपको इसके साथ में बात्रूम दिखा दे रहा हूं बात्रूम काफी स्पेसियस है इसका यह इसका बात्रूम है जो कि रूम के साथ ही अटेच्च है अब मैं आपको लेके चल रहा हो हागे की तरफ यह इसका थर्ड बैडरूम थर्ड बैडरूम के साथ में यह विड़ो दी हुई है और इसी के सामने दोनों रूम के साथ यह आपको बालकनी मिल जाती है बालकनी का आप इस पेस देख रहे हैं और इसी के साथ आपको इस बैडरूम के अंदर यह अलमीरा मिल रही है और इसके साथ में एक यह बात्रूम म